So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। गाइज इस चैप्टर का हम लोग लास्ट दो जो हमारे पार्ट हैं वो हो चुके हैं। The Ghat of The Only World हम लोग पढ़ रहे हैं, अमिताव घोष के द्वारा लिखा गया है, जहां पर हमने शाहिद जी की स्टोरी हम लोग सुन रहे हैं कि कैसे उनके जीवन का अंतिम चरण या अंतिम पड़ाव जो है आगे बढ़ रहा है। इसके बारे में गाइज हम बात कर चुके हैं। आज गाइज हम लोग थोड़ी सी एक पोएट्री का छोटा सा पार्ट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। कोई स्टूडेंट कंफ्यूज हो गया लास्ट लेक्चर में कि सर चैप्टर तो पूरा ही नहीं हुआ, आप बीच में कहाँ से पोएट्री ले आए? चैप्टर के बीच में ही कुछ पोएट्रीज के हिस्से हैं, उस पोएट्री की मैं बात कर रहा था। अलग से पोएट्री का, अ, चैप्टर या लेक्चर नहीं लाने वाला था कि कोई दूसरी पोएट्री स्टार्ट कर रहे हैं, ऐसा नहीं था। ठीक है गाइस, तो चलिए इसे शुरू करते हैं, देखते हैं कि इस पोएट्री में जो हमें आगे मिलने वाली है इसमें क्या देखने को मिलता है। चलिए देखते हैं इसे। तो at a certain point I lost track, एक किसी निश्चित स्थान पर पहुंच करके I lost track of you, मैं तुम्हारे पद चिन्हों को, यानी कि जिससे मैं तुम्हारा पता लगा सकता हूं कि तुम कहाँ गए हो, उन्हें मैं खो देता हूं। You needed मी, तुम्हें मेरी आवश्यकता थी। To you needed to perfect me, तुम्हें आवश्यकता थी मुझे और बेहतर या बिल्कुल परफेक्ट बनाने की। In your absence you polished me into the enemy, और तुम्हारी इस एब्सेंस में, अनुपस्थिति में, जब कोई व्यक्ति हमारे जीवन से चला जाता है ना, उस हिसाब से सोच करके देखिएगा। You polished me into the enemy, यहाँ पर तुमने मुझे अपना क्या बना लिया है, यानी कि तुम्हारे जाने के बाद मेरे अंदर जो परिवर्तन आए, तुमने मुझे अपना शत्रु, अपना दुश्मन बना लिया है। Your history gets in the way of my memory, तुम्हारी हिस्ट्री जो है, यानी कि जब तुम जीवित थे उस समय की तुम्हारी जो भी यादें हैं वो सारी की सारी मेरी मेमोरी में, मेरी यादों में आती है। तो एक कौन सी जगह हो सकती है जहां हम किसी का ट्रैक खो देते हैं? जब वो व्यक्ति दुनिया से चला जाता है तब उसके बाद वो यहाँ से जाने के बाद कहाँ गया हम कभी उसको ट्रैक नहीं कर पाते, उसके पदचिन्ह नहीं देख पाते। तुम्हें आवश्यकता थी कि तुम मुझे और एक बेहतर इंसान, परफेक्ट इंसान बनाओ, लेकिन तुम्हारे यहाँ ना होने की वजह से तुमने मुझे अपना शत्रु बना लिया है। और तुम्हारी जो भी यादें हैं, तुम्हारी जो भी हिस्ट्री है, जैसा जीवन तुमने जिया, जैसी बातें हम करते थे, जहाँ हम घूमने जाते थे, जो हम खाते पीते थे, ये सारी की सारी जो तुम्हारा इतिहास है वो मेरी मेमोरीज के मार्ग में आता है या उसके रास्ते में आता है। I am everything you lost, मैं वो सब कुछ हूँ जो तुम खो चुके। Your perfect enemy, तुम्हारा सबसे परफेक्ट शत्रु या दुश्मन। Your memory gets in the way of my memory, तुम्हारी मेमोरी जो है, तुम्हारी यादें जो है वो मेरी यादों में आती हैं। There is nothing to forgive, तो इसमें किसी को माफ करने के विषय में कुछ नहीं है।
फॉरगिव का मतलब होता है माफ करना, है ना। There is nothing to forgive, ऐसा कुछ भी नहीं है जिसके लिए मैं तुम्हें माफ कर सकूं। You won't forgive me, तुम मुझे क्षमा या माफ नहीं करोगे। I hid my pain even from myself, मैंने अपना ही दर्द अपने आप से छुपाया है। I revealed my pain only to myself, और मैं अपना दर्द सिर्फ स्वयं को, अपने आप को ही बताता हूँ। There is nothing to forgive, कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके लिए तुम मुझे माफ कर सको। You won't forgive me, तुम मुझे माफ नहीं करोगे। If only somehow you could have been mine, अगर कभी किसी प्रकार से, किसी तरह से अगर तुम मेरे हो पाते, what would not have been possible in the world, तो इस संसार में ऐसा क्या था जो असंभव था, या ऐसा क्या था जो हमारे लिए संभव नहीं हो पाता। तो जब कोई हमारी लाइफ से चला जाता है, है ना, तो किस तरीके से उसकी यादें हमसे उलझती हैं, या उसकी यादें या उसकी हिस्ट्री जो है कैसे हमारी यादों का एक हिस्सा बन जाती है और हमारी यादों के साथ साथ चलना शुरू होती है। कैसे ये कह रहा है कि तुम्हारे चले जाने की वजह से अब हम दोस्त नहीं दुश्मन रहे हैं, या तुम्हारा परफेक्ट एनिमी मैं बन गया हूँ। साथ ही साथ वो यहाँ पर लास्ट में एक उम्मीद जताता है कि अगर तुम मेरे हो पाते, अगर तुम मुझे छोड़कर नहीं जाते, अगर तुम मेरे साथ होते, तो इस दुनिया में ऐसा क्या था जो मैं हासिल नहीं कर लेता। Once in conversation he told me that he also loved Bengali food. अब यहाँ से हमारा चैप्टर स्टार्ट है वाइट कलर से। एक बार जब हम बातचीत कर रहे थे उसने मुझे बताया कि उसे बंगाली फूड यानी बंगाली खाना भी बहुत पसंद है। आई प्रोटेस्टेड, लेकिन मैंने इस बात का विरोध किया। मैंने कहा but Shahid you have never ever been to Calcutta, लेकिन तुम तो जहां तक मुझे पता है आज तक कभी कैलकाटा गए नहीं, तो जब कैलकाटा नहीं गए तो तुम्हें बंगाली खाना कैसे पसंद है जैसे हम लोगों को पसंद है चाइनीज़ या फिर पंजाबी छोले भटूरे। तो अगर मुझे पंजाबी छोले भटूरे पसंद है तो क्या ज़रूरी है मैं पंजाब जाके आऊँगा तभी पसंद होंगे? यहाँ भी खा सकते हैं भाई, यहाँ भी मिलते हैं। ऐसे ही चाइनीज़ फूड यहाँ भी मिलता है, चाइना जाना ज़रूरी थोड़ी उसके लिए। नो नहीं, he said, उसने कहा but we have friends who use to bring us that food, लेकिन मेरे दोस्त थे, हमारे ऐसे दोस्त थे जो हमारे लिए इस तरह का खाना लाते थे। When you ate it you could see that there were so many things that you did not know about. तो तुम देखोगे कि जब तुम इसे खाते हो, जब तुम बंगाली खाना खाते हो, you could see, तो तुम महसूस कर सकते हो, देख सकते हो कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में हम अभी भी नहीं जानते हैं। Everywhere in the country, country में, देश में जहाँ पर भी चले जाओ, हर जगह कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ स्पेशल आपको खाने को मिलेगा जिसका जायका बहुत अलग होगा, जिसका स्वाद बहुत अलग होगा। तो ऐसी चीज़ें मिलती रहती है। What I से इज, जो मैं कहता हूँ वो ये है, why can't you be happy with the cuisines and the clothes and the music and all these wonderful things. कि ऐसा क्यों है कि तुम इन सारी चीज़ों के साथ, what I से इज, मैं जो कहना चाहता हूँ वो ये है कि why can't you be happy, तुम खुश क्यों नहीं हो सकते उन सारी चीज़ों के साथ, जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी भोजन में जो भी वस्तुएं मिली है, कपड़ों से, म्यूजिक से, या सारी जो लाजवाब चीज़ें हैं इस दुनिया में, उनसे तुम खुश क्यों नहीं हो सकते।
ही पॉज्ड, वे एक क्षण के लिए रुकता है, एंड एडिड सॉफ्टली, और अपनी बात में एक और चीज जोड़ देता है बड़े प्रेम पूर्वक या कोमलता से, है ना। वैसे कोमलता से नहीं होना चाहिए, प्रेम पूर्वक कह सकते हो, यानी बहुत प्यार से एक और चीज जोड़ देता है। एटलीस्ट, आखिरकार, here we have been able to make a space where we can all come together because of the good things. यहाँ पर हम लोग एक ऐसा एक स्पेस, एक ऐसा स्थान बना सकते हैं, कम से कम इतना तो हम कर ही सकते हैं जहाँ पर हम सब एक दूसरे के साथ हों because of the good things, और केवल और केवल अच्छाई के लिए, अच्छी चीज़ों के लिए, अच्छे कामों के लिए, अच्छे विचारों के लिए हम सब एक साथ क्यों नहीं हो सकते। तो हमें यहाँ पर कम से कम इतना तो होना ही चाहिए। Of the many good things, बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं, उनमें से कुछ अच्छी चीज़ों के लिए तो हम सब साथ मिलकर के रह ही सकते हैं। In which he took pleasure, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिसमें शाहिद जो है उसे बहुत ही आनंद मिलता था, यानी उसे क्या प्लेजर मिलता था, यानी कि उसे उन चीज़ों से बहुत ही आनंद मिलता था। None was more dear to him than the music of Begum Akhtar. तो बेगम अख्तर से का जो म्यूजिक था उससे ज़्यादा प्यारा उसके लिए कुछ भी नहीं था। तो नन वॉज मोर डियर, यानी कि उसके लिए सबसे प्रिय चीज़ क्या थी, तो बेगम अख्तर का जो संगीत था वही उसके लिए सबसे ज़्यादा प्रिय था, उससे ज़्यादा उसे और कुछ भी प्रिय नहीं था। He had met the great, the great ghazal singer when he was in his teens. वह उस महान गज़ल संगीतकार से तब मिला था, गज़ल तो हम सभी लोग जानते हैं, जगजीत सिंह, है ना, तो उस गज़ल सिंगर से वो तब मिला था जब वो टीन्स में था, यानी कि जब वो किशोर अवस्था में था, जिसे हम टीन एज भी कहते हैं, है ना, जब वो अपनी टीन एज के अंदर था। Through a friend, through a friend, एक फ्रेंड के माध्यम से। And she had became an abiding presence and influence in his life. और जब वह बेगम अख्तर से मिला तो उसने एक स्थायी प्रभाव और एक स्थायी स्थायित्व, प्रेजेंस का मतलब किसी के जीवन में बहुत ज़्यादा अपना स्थान बना लेना, उस तरह का प्रभाव उसके जीवन पर डाला। Shahid had a fund of story about her sharpness in repartee, यानी कि शाहिद जो है had a fund of stories. Fund of stories मतलब उसके पास बहुत सारी ऐसी कहानियां थी अबाउट हर शार्पनेस। हर किसके लिए कहा गया है, तो हर वापस से बेगम अख्तर के लिए कहा गया है कि उनकी जो शार्पनेस है, उनका जो तेजीपन है, उनकी हाजिर जवाबी में, कि, कि, कहते हैं ना कितना तेज है ये हाजिर जवाब होने में, या कितना तेज है पलट के जवाब देने में। तो यहाँ पर शार्पनेस इन रिपार्टी जो है उसका मतलब ये निकलता है कि हाजिर जवाब होने में वो बहुत ही तेज थी। उसके बारे में काफ़ी सारी कहानियाँ जो है वो शाहिद बताया करता था, या उसके पास बहुत सारी ऐसी कहानियाँ थी। एक बार ऐसा हुआ किसी ने, अ, बेगम अख्तर से ऐसा कहा, उन्होंने तुरंत पलट के जवाब दे दिया। ऐसी बहुत सारी कहानियाँ थी। Shahid was himself no mean practitioner of repartee. तो शाहिद जो है स्वयं किसी भी तरीके से अभ्यास करने वाला नहीं था इस हाजिर जवाबी का, रिपार्टी का मतलब वो खुद बहुत ज़्यादा हाजिर जवाब नहीं था या बहुत ज़्यादा उसका अभ्यास नहीं करता था। ऑन वन फेमस ओकेजन, एक बार एक प्रसिद्ध अवसर को अगर मैं याद करूं, at Barcelona airport, Barcelona airport पे he was stopped by a security guard, उसे एक सुरक्षाकर्मी के द्वारा रोका गया। Just as he was about to board a plane, जैसे ही बस केवल वो एक प्लेन में चढ़ने ही वाला था। देखिए जब प्लेन में यात्रा करने के लिए चढ़ा जाता है ना, तो climb the train, climb the plane नहीं होता कि भाई आप क्या कर रहे हो, मैं प्लेन में चढ़ रहा हूँ, तो क्लाइंब नहीं कर रहे हो आप, उसके लिए क्या यूज करते हो, बोर्ड अ प्लेन, यानी कि आप बोर्ड, अ, प्लेन की सेवाएं ले रहे हो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। द गार्ड, और उस गार्ड के बारे में अ वुमन जो कि एक औरत थी, उसने पूछा, asked what do you do, आप क्या करते हैं। I am a poet, मैं एक पोएट हूँ, कवि हूँ, शाहिद ने जवाब दिया। What were you doing in Spain, और आप स्पेन में क्या कर रहे थे। राइटिंग पोएट्री, मैं कविताएं लिख रहा था। तो यहाँ पर इन दोनों की बातचीत के बारे में बता रहे हैं। तो कभी भी आप विदेश में जाएंगे तो आपसे कारण पूछा जाता है, आप कौन हैं, कहाँ के रहने वाले हैं, आप क्या करते हैं। तो उस कन्वर्जेशन का जिक्र कर रहा है यहाँ पे कि आप क्या करते हैं, तो उसने कहा मैं पोएट हूँ, शाहिद ने जवाब दिया। आप यहाँ स्पेन में क्या कर रहे हैं, तो उन्होंने पलट के फिर से जवाब दे दिया कि मैं कविताएं लिख रहा हूँ। No matter what the question, Shahid worked poetry in his answer. कोई फर्क नहीं पड़ता कि उससे क्या सवाल पूछा जाए, शाहिद से कभी कोई भी सवाल पूछो, worked poetry in his work, तो वो हमेशा काम में पोएट्री को ही अपने जवाब में लाता था, यानी कि पोएटिक तरीके से ही, कवि के तरह से ही अपना जवाब देता था। Finally the exasperated women asked, और अंततः जाकर के उस उत्तेजित या क्रोधित हुई हुई महिला ने पूछा, are you carrying anything that could be dangerous to the other passenger, क्या आप अपने साथ कुछ ऐसा लेकर जा रहे हैं जिससे दूसरे जो यात्री हैं, पैसेंजर्स हैं, उन्हें कोई खतरा हो सके। एट दिस, और इस बात पर शाहिद क्लैप्ड, शाहिद ने क्लैप करना शुरू कर दिया, a hand to his chest and cried, एक हाथ से अपनी छाती को ऐसे मारा और जोर से कहा, ओनली my heart, केवल मेरा दिल है जिससे मैं किसी को नुकसान पहुंचा सकता हूं या जो किसी के लिए खतरनाक हो सकता है किसी यात्री के लिए। तो ओनली my heart जो है यहाँ से वो थोड़ा सा पोएटिक हो गया, फिर से रोमांटिक पोएट्री में जवाब दिया कि भाई क्या आपके पास कुछ ऐसा है जिससे बाकी यात्रियों को खतरा हो सकता है, तो वो ऐसे करके कहता है हाँ मेरा दिल <laughs> मेरा दिल है जिससे किसी को खतरा हो सकता है। इस तरीके से वो जवाब देता है। This was one of his great Wilden moment, और ये उसके सबसे महान जो कि विल्डन मूवमेंट थे। विल्डन मतलब रोमांचकारी के अर्थ में, किसमें है ये? उसके रोमांचकारी जीवन में जितने रोमांचकारी क्षण आए थे उनमें से एक था। And it was to occasion the poem Barcelona airport, और ये उस अवसर की बात है जिस पर कविता लिखी गई Barcelona airport. He treasured these moments, उसने उन क्षणों को, जितने भी वो क्षण थे जब वो उस लेडी से बात कर रहा था जो कि सिक्योरिटी गार्ड थी और उससे सिक्योरिटी क्वेश्चंस पूछ रही थी। इस तरह के क्वेश्चन पूछने को कहते हैं सिक्योरिटी क्लियरेंस, कि आपसे कुछ बातचीत की जाएगी, आपके पर्सनैलिटी को जज करने की कोशिश की जाती है कि बाकी यात्रियों को आपसे खतरा है कि नहीं है, और फिर जब आप वहाँ से निकल जाते हैं कि हाँ भाई इससे कोई खतरा नहीं है, तो उसे सिक्योरिटी क्लियरेंस कहा जाता है, है ना। सामान का भी होता है, व्यक्ति का भी होता है, सबका होता है। वह ऐसे क्षणों को हमेशा ट्रेजर, ट्रेजर यानी कि एक खजाने की तरह संग्रहित कर लेता था। I long for people to give me an opportunity to answer question. मैं हमेशा इंतजार करता रहता हूँ, इच्छा करता रहता हूँ कि लोग आएँ और मुझसे सवाल पूछें ताकि मुझे अवसर मिल पाए उनके सवालों का जवाब देने का। ही टोल्ड मी वंस, उसने एक बार मुझे कहा था, on seventh May I had the good fortune to be with him when one such opportunity presented itself. 7 मई की बात है और ये बहुत ही अच्छे सौभाग्य की बात थी कि मैं उसके साथ ही था जब ऐसी एक अपॉर्चुनिटी स्वयं उपस्थित हो गई। अपॉर्चुनिटी का मतलब ऐसा एक अवसर, यानी कि मैं हमेशा सोचता था कि यार कभी ऐसा हो कि शाहिद जो है जिस तरीके से जवाब देता है वो चीज़ मैं आमने सामने देख पाऊँ, और 7 मई को ऐसा हो गया कि एक अवसर जो है वो खुद ही उपस्थित हो गया, यानी कि एक ऐसा अवसर मुझे स्वतः ही मिल गया कि जहाँ मैं खुद अपनी आँखों से उस चीज़ को देख सकूँ। Shahid was teaching at Manhattan's Baruch College in the spring semester of 2000। तो शाहिद जो है पढ़ा रहा था मैनहट्टन के अंदर बरूच कॉलेज जो है बसंत के मौसम में, और सेमेस्टर था वो, यानी कि साल कौन सा था, सेमेस्टर ऑफ 2000 के अंदर। And this was to be his last class, और ये जो आज कक्षा हो रही थी 7 मई को, ये इसकी आखिरी कक्षा होने वाली थी। Indeed the last he was ever to teach, और लास्ट में भी इतनी लास्ट कि वहाँ की लास्ट नहीं, उसके बाद वो टीचिंग ही छोड़ने वाला था, यानी उसके टीचिंग करियर का या जो भी, जो भी वो पढ़ाता था उस पढ़ाने की वो अक्षी-, अगली, अ, आखिरी कक्षा होने वाली थी। The class was to be short one for he had an appointment at the hospital immediately afterwards. और ये क्लास जो है ये थोड़ी एक छोटी क्लास होने वाली थी, बड़ी क्लास नहीं होने वाली थी, क्योंकि उसका पहले ही हॉस्पिटल में अपॉइंटमेंट था जो कि उस क्लास के तुरंत बाद होने वाला था। इमीडिएटली आफ्टरवर्ड्स का मतलब क्या है, उसके तुरंत पश्चात होने वाला था। I had heard a great deal about the brilliance of Shahid's teaching, और मैंने सुना था कि बहुत ही बड़ी बात थी कि कितना प्रतिभाशाली, कितना ब्रिलियंस के साथ यार लाजवाब तरीके से शाहिद पढ़ाता था, या शाहिद के पढ़ाने का तरीका कितना लाजवाब था। But this was the first and only time that I was to see him perform in a classroom. लेकिन ये पहली और एकमात्र बार, फर्स्ट टाइम देखा था मैंने उसे और ओनली टाइम, एकमात्र बार मैंने उसे देखा था I was to see him, यानी मैं उसे देखने वाला था परफॉर्म करते हुए, पढ़ाते हुए अपनी कक्षा में। इट वॉज एविडेंट, और ये चीज़ पूरी तरह से स्पष्ट हो चुकी थी फ्रॉम द मोमेंट, उसी समय से, उसी क्षण से। We walked in the student adorned him, जब हम उन स्टूडेंट्स के बीच में पहुँचे या चल रहे थे जो बहुत ही उन्हें आदर करते थे, प्यार करते थे, उनका सम्मान करते थे। They had printed a magazine, उन्होंने एक पत्रिका यानी कि एक मैगजीन को प्रिंट किया था, एंड डेडिकेटेड द इशू, और उसमें समर्पण के भाव से ये इशू है, इस विषय को समर्पित किया था। और विषय किसके बारे में था? टू हिम, उसे। Shahid for his part was not in the least subdued by the sadness of the occasion. तो शाहिद को, क्योंकि शाहिद फॉर हिज पार्ट, क्योंकि शाहिद अपने तरीके से was not in the least subdued, यानी कि वो थोड़ा सा भी शांत नहीं था बाय द सैडनेस, उस सैडनेस की वजह से ऑफ द ओकेजन, जो सैडनेस उस ओकेजन पे होती है उसकी वजह से उसमें थोड़ी सी भी शांति महसूस वह नहीं कर पा रहा था। खास करके बात की जा रही है कि जब कोई टीचर अपने स्टूडेंट्स के साथ बहुत लंबे समय तक जुड़ा होता है तो एक जुड़ाव हो जाता है, और खास करके साहित्यकार लोग, कवि लोग जो है, इन्हें बहुत ज़्यादा ही होता है, ठीक है, क्योंकि मैं उसे महसूस कर सकता हूँ, मैंने पढ़ा है साहित्य इसलिए महसूस कर सकता हूँ। तो जब वो उनसे अलग होते हैं, फेयरवेल वाला जब टाइम आता है, बाय बाय कहने वाला जब टाइम आता है, वो समय थोड़ा सा मुश्किल होता है। इस तरह के अवसर थोड़े से भावुक कर देने वाले होते हैं। फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड, शुरुआत से लेकर अंत तक, ही वॉज अ स्पार्कलिंग दीवा, वो एक बिल्कुल जगमगाता हुआ, चमचमाता हुआ दीवा की तरह था। अख्तर इनकारनेटेड ब्रिमिंग, जो अख्तर इनकारनेटेड यानी मूर्ति की तरह, ब्रिमिंग ऊपर तक भरा हुआ, विथ लाफ्टर हंसी से, एंड नखरा और नखरों से। When an Indian student walked in late, he greeted her with the cry. और जब एक इंडियन स्टूडेंट जो है जब क्लास में लेट आता है तो वह क्या करता है, उसका अभिवादन करता है, उसे ग्रीट करता है विद द क्राई, एक चीख के साथ या तेजी से बोलता हुआ। आह my little subcontinental has arrived, अरे देखो मेरा छोटा सा या मेरा प्यारा सा जो है सब कॉन्टिनेंटल यानी कि उपमहाद्वीप का रहने वाला जो है वो आ गया है। क्लास्पिंग हिज हैंड, उसके हाथों को जकड़ते हुए या पकड़ते हुए, ही फिगेंड अ स्वून, वो ऐसे ड्रामा करता है जैसे उसे मूर्छा आ रही है, वो बेहोश हो रहा है। It stirs such a tide of patriotism in me To behold another South Asian और कहता है कि इस चीज़ ने मुझे पूरी तरह से हिला दिया है, टाइट कर दिया है, चुस्त कर दिया है, देशभक्ति से पूरा भर दिया है या देशभक्ति से उत्साहित कर दिया है मुझमें कि मैं अपने दूसरे साउथ एशियन साथी का हाथ पकड़े हुए हूँ। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं तुम्हारे हाथ पकड़ रहा हूँ, तुम भी साउथ एशियन हो, मैं भी साउथ एशियन हूँ, तुम्हारे हाथ पकड़ के मुझे बहुत अच्छा लगा। मतलब एक बहुत ही जीवंत किस्म का व्यक्ति है ये, यानी कि शाहिद साहब जो है बहुत ही जिंदा दिल इंसान है। ऐसा नहीं है, मेरी ऑफलाइन क्लासेस के अंदर जैसे कहीं मैं पढ़ाता हूँ तो किसी का फ़ोन बजता है, ये सच में एक, ये वास्तविक घटना है। अगर किसी का फ़ोन बजता है, मैं कभी किसी को नहीं डांटता फ़ोन बजने पर। जैसे इसका मूड रहता है ना क्लासरूम में, वैसे ही आप लोगों ने तो खैर ऑब्जर्व किया ही होगा, मेरा मूड भी ऐसा ही रहता है कुछ कुछ। तो किसी का फ़ोन बजता है तो एक ही शर्त है, फ़ोन आए कोई दिक्कत नहीं, फ़ोन बजे ठीक है, गाना अच्छा होना चाहिए, रिंगटोन अच्छी होनी चाहिए। अगर रिंगटोन अच्छी है तो ठीक है, <laughs> नहीं तो फिर डांट पड़ेगी। कम से कम अगर एक ऐसी क्लास है, एक ऐसी कक्षा है जो बहुत ही गंभीर तरीके से पढ़ाई की ओर आगे बढ़ रही है, बहुत ही सीरियसली स्टडी कर रहे हैं बच्चे, और अचानक से उसके बीच में 30 सेकंड का या 45 सेकंड का कोई अच्छा सा गाना सुनने को मिल जाए तो 2 मिनट का सबको डिलाइट मिल जाता है, हाँ, चलो बढ़िया गाना चल रहा है। <laughs> तो एक उस भाव के साथ है ना, तो यहाँ पर ये भी इसी मूड में रहता है हमेशा। His time at Penn State, उसका जो समय था पेन स्टेट में जो बीता था, ही रिमेंबर्ड, वह याद करता है विथ अनमिटिगेटेड प्लेजर, पूर्ण आनंद के साथ, या मतलब कहते हैं ना बहुत आनंद से या मजे से भरकर। I grew as a reader, मैं बढ़ रहा था एक रीडर यानी एक पाठक के तौर पर जो चीज़ों को पढ़ता है। I grew as a poet, मेरे अंदर चीज़ें बढ़ रही थी या पोएट्री के जो गुण हैं मेरे अंदर बढ़ रहे थे एक पोएट के रूप में, एक कवि के रूप में। I grew as a lover, और मैं एक ऐसे व्यक्ति के रूप में बढ़ रहा था जो प्यार करना जानता है, प्यार करना सीख रहा है कि कैसे हर चीज़ से प्यार किया जाता है, है ना। He fell in with a vibrant group of graduate students, वह वहां पर घिर गया था कुछ समय के लिए अ वाइब्रेंट ग्रुप यानी बहुत ही जोशीला जो ग्रुप था ग्रेजुएट स्टूडेंट्स का उनके बीच में। Many of whom were Indian, जिनमें से काफ़ी लोग जो थे वो इंडियन थे। This was he often say, ये वो बात है जो वो अक्सर कहता है। The happiest time of his life, उसके जीवन का सबसे खुशनुमा समय जो था। लेटर बाद में Shahid move to Arizona, Shahid जो है एरिजोना जाकर बस गया, to take a degree in creative writing, ताकि वो क्रिएटिव यानी रचनात्मक लेखन में डिग्री प्राप्त कर सके। This in turn was followed by a series of jobs in colleges and universities. और इसी के बाद में ये हुआ कि जैसे ही उसे अपनी डिग्री मिली, डिग्री मिलते ही उसके पीछे कौन लोग लग गए, उनका वो लोग उनके पीछे आ गए, follow by a series of jobs, यानी कि 1 2 3 4 5 ऐसे सीरीज लग गई, कहते हैं ना लड़ी लग गई नौकरियों की, काम करने की, जो उसके पीछे आए कॉलेजेस के अंदर और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर उसको काम बहुत ज़्यादा ऑफर होने लगा।
हैमिल्टन कॉलेज जो है the University of Massachusetts at Amherst, तो मैसाचुसेट्स अमेरिका के अंदर एक जगह है, उसका नाम है एमहर्स्ट के अंदर वो सिचुएटेड है। वहाँ पर एक कॉलेज है द यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स नाम है उसका, और वहाँ पर जो कॉलेज है उसका नाम है हैमिल्टन कॉलेज, ठीक है। एंड फाइनली और अंततः the University of Utah in Salt Lake City, और अंत में यूनिवर्सिटी ऑफ उथा जो है, यूथा जो है लेक सिटी के अंदर, where he was appointed professor in 1999, जहाँ पर उसे प्रोफेसर के रूप में अपॉइंट किया गया, नियुक्त किया गया 1999 में। He was on leave from Utah doing a brief stint, वो लीव पर था, छुट्टी पर था कुछ समय के लिए वहाँ से, क्योंकि उसे ब्रीफ स्टिंट करना था अल्प अवधि के लिए या बहुत कम समय के लिए, ब्रीफ स्टिंट के लिए, ठीक है। A New York University at New York at New York University at New York University, New York University में, when he had his first blackout in February 2000। इसके बारे में हम पहले भी एक बार बात कर चुके हैं, जब पहली बार उसे अपना पहला ब्लैकआउट हुआ, यानी आँखों के सामने अंधेरा छा जाना, ये घटना जब हुई 2022 में, उस समय में पहली बार। आफ्टर 1975, उन्नीस सौ पचानवे के बाद, उन्नीस सौ पिचहत्तर के बाद में, when he move to Pennsylvania, जब वो पेंसिल्वेनिया में आया, वहाँ आकर रहने लगा। Shahid lived mainly in America, Shahid जो है तब तक मुख्य तौर पर अमेरिका में ही अधिकांश समय रहा था। His brother was already there, उसका भाई पहले से वहाँ था। And they were later joined by their two sisters, और बाद में उनकी दो सिस्टर्स ने भी आकर के उन्हें अमेरिका में ज्वाइन किया। But Shahid's parents continue to live in Srinagar, लेकिन शाहिद के माता-पिता जो हैं वह अभी भी लगातार श्रीनगर में ही रह रहे थे। It was his custom to spend the summer months with them there every year, और ये उनका कस्टम था, ये उनका एक तरीके का एक रिवाज था, उन्होंने परंपरा बना रखी थी कि भाई साल भर कहीं पे भी रहो, लेकिन समर का जो समय होता है, गर्मियों का समय जो है, वो अपने माता-पिता के साथ वहीं पर जाकर हर साल श्रीनगर जाकर के बिताते थे। उसे एक कस्टमर के, एक कस्टम के तौर पर, एक परंपरा के तौर पर उसे निभाते थे। I always move in my heart between sad countries, यानी कि मैं हमेशा अपने दिल में ही कई उदास देशों में घूमा हूं। I always moved in my move in my heart between sad countries, यानी अलग-अलग जो उदास किस्म के देश हैं वहां पर मैं अपने मन में ही, अपने हृदय में ही घूमा हूं। Travelling between the United State and India, अगर आप बात करें मेरी यात्रा की जो यूनाइटेड स्टेट और इंडिया के बीच में होती थी, he was thus an intermittent But first hand witness Shahid के बारे में बोल रहा है to the mounting violence that seized the reign from the late 1980s onwards. तो ये उस समय की बात है जब ही वॉज दस एन इंटरमिटेंट इंटरमिटेंट मतलब रुक रुक कर चलने वाला था, रुक रुक कर आगे बढ़ने वाला था, लेकिन फ़र्स्ट हैंड विटनेस था, यानी कि अपनी आंख फ़र्स्ट हैंड विटनेस उसे कहा जाता है जिसने अपनी आँखों से सब कुछ देखा हो। वो शाहिद था जिसने माउंटिंग वॉयलेंस यानी तेज़ी से बढ़ती हुई हिंसा को देखा था। दैट सीज्ड जिसने जकड़ लिया था। The the reign the region उस पूरे क्षेत्र को from the late 1980s late 1980s यानी कि जहाँ 1980 का दशक समाप्त हो रहा हो, वहीं से उसने ये सारी चीज़ें देखना शुरू किया। उसके लिए क्या कहता है वो? इट वॉज़ 89 ये 89 की बात है। The stones were not far sign signs of change everywhere पत्थर जो हैं वो बहुत ज़्यादा दूर नहीं थे और वो सब कुछ बदलने का चिन्ह बनते जा रहे थे। यानी कि पत्थरबाजी की वजह से वो एक चिन्ह बनता जा रहा था पत्थर कि अब कश्मीर में हर तरफ़ सब कुछ बदलने वाला है। Kashmir would soon be in literal flames, यानी कश्मीर जो है जल्द ही सही तरीके से फ्लेम्स यानी जलना शुरू कर देगा। तो उस समय का जो दौर था, जिस समय में कश्मीर के अंदर कुछ ऐसी घटनाएँ चल रही थी जिससे मानवता शर्मसार हो जाए, तो उस समय को बताने के लिए शाहिद और जो हमारे घोष साहब हैं, इन दोनों का नज़रिया ऐसा था, इन दोनों ने इस बारे में काफ़ी कुछ कहा कि भाई कैसे उस समय में शाहिद का जीवन जो है वो कश्मीर में होने वाली घटनाओं से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहा था, उसके बारे में यहाँ बताया गया। ओके गाइज, तो आई होप लेक्चर आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय भी किया होगा। नेक्स्ट पार्ट में गाइज हम लोग मिलते हैं, वहां पर इस लेक्चर को हम लोग पूरा कंप्लीट करने वाले हैं, पूरी तरीके से खत्म करने वाले हैं। Thank you very much, I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself, bye bye, see you soon.